ट्रेक्टर का साइलेंस रमेज आगे क्यूं होता दोस्तो सबसे जादा दिन दिने वाला जानवर कौन है दोस्तो दुनिया की सबसे बुला ट्रकौन है एक ऐसा पच्छी जो हाथी को अपने पंजे में दवा लेता था दोस्तो एक ऐसा देजान भी खारियों को लाइसस बनान यह जगाह नामी विया का वेस्ट कुष्ट बता देख यह दुनिया का सबसे पुराना रगिस्तान जो करिफ साड़े पांच क्रोल साल से भी ज्यादा पुराना खास बात यह भी है कि यह दिखने वाल रेत के टीले विस्व में सबसे बड़े हैं नमबर 16 दोस्तों दुनिया भार में भारा देश तेज से टेक्नलोजी के छेत में वेदी कर रहा है भारा दुनिया का चवता ऐसा देश है जो अपने सूपर कॉम्प्यूटर स्खुल बनाता है आने तीन अमेरिका चीन और जपान है नमबर 15 दोस्तों आज तक की 80% हवाई जादुरुगटना उडने के तीन मिनट के अंदर या लेंडिंग के समय आखरी आठ मिनट के अंदर हुई है सबसे बड़ी हवाई जादुरुगटना उने से तत्तर में टोक अप करते हुई थी जिसमें लगवा 500 लोग की जान गई नमबर 14 दोस्तों तोते की 400 परजातियों में से काकोपे ही एक ऐसा तोता जो उड़ नहीं सकता काकोपो को उल्लू तोता भी का जाता या तोता अधिकतर न्यूजी लेंड में पाए जाता है नमबर 13 दोस्तों प्राचिन काल में सहदूल या उकाब नाम का पच्ची होता था जो रूस में पाए जाता था या इतना विसाल होता था की हाधिक को भी अपने पंजे में दवा कर ले उड़ता था नमबर 12 दोस्तों दुनिया में सबसे 30-30 वेल मचली की होती है जो 125 से लेकर 30 डेसिबस तक का साउंड निकालती है यानि की वेल मचली की अब आज 800 किलोमीटर दू तक सुनाई दे सकती है नमबर 12 दोस्तों स्वेडन के सहर में भी खारियों को भीक मांगने के लिए भी सरकार से 2000 रुपए में लाइसन्स बनवाना पड़ेगा बिना लाइसन्स के पकड़े जानने पर उने 30 रुपए तक का जुमाना भरना होगा नमबर 12 दोस्तों प्लैन लेंडिंग और टेक अप के बखोस्टेश खिड़कियां खुरी रखने को इसलिए कहती है ताकि दुरभाग बस अगर इंजन में आग लगती है तो खिड़की के पास बाइठे लोग से देखे और तुरण इसकी खबर दे और इस तरह से किसी अपना को टाला जा सके नमबर 9 दोस्तों बारत की पाली अंडर वाटर में टोटनल कोलकाता में दो जाटेश तक बनकर त्यार हो जाएगी जो कि हुगली नदी के नीचे 33 मीटर की गराई पर बनाय जा रहा है नमबर 8 दोस्तों गिनिज वर्ल रिकॉर्ड के दुनिया की सब से मंगी सराप की बोतल टकीला ले 925 ऐस बोतल पच्छेजा चार सो हीरे जड़ हुए है इसकी एक बोतल की कीमत 30 को रुपए है नमबर 6 दोस्तों मित सागर को मित सागर इसले कहा जाता क्यूंकि इसमें कोई जलिये जीवन नहीं है मित सागर एक अत्यादिक खारा जीले मित सागर जॉर्डन वाइज राइल के मद इस्तिस है नमबर 5 दोस्तों डियार दियो द्वातियार की गई भारत की पाले स्वादे सी एंटी रेडियेशन मिसाइल रुद्रम फर्स्ट का सपल प्रिच्छन क्या गया यह मिसाइल नाम का एक कच्छुए है जो 190 साल का है इसका जनम 832 में हुआ था ऐसा माना गया है कि इस कच्छुए का नाम गिनिज बुक अफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में सामील है और आज भी यह अट्लांटिका महासागर में एक दूपर रहते हैं नमबर तिन दोश्टो इस नदी का नाम है कायनो क्रिस्टल जो कॉलंबिया में बहती है इस नदी की खास्यत ऐसी है कि यह हर मौसम के साथ अपना रंग बदलती है नमबर दो दोस्तो जपान में चौथी मंजिल नहीं होती है यहां तीसरी मंजिल के बाद पांच मीं मंजिल आते हैं यहां चार सब्सका परियूग नहीं करते हैं क्योंकि इसे लोग असुब मानते हैं नमबर एक ट्रेक्टर का साइलेंसर हमें सागे क्यों होता लेकिन ऐसा क्यों चलिए जानते हैं दरसल दोस्तों ट्रेक्टर का अगरी कल्चर में जोनने वाली गाड़ी है जिसे दूसरी गाड़ियों की तरह दिखावे की जिरूत नहीं पड़ती है और अगर कमपने से एड़्जस करके साइलेंसर को पीछे लगावी दे तो भी ट्रेक्टर काई उबर खावा रास्तों से गुजरना पड़ता है जिसकी बज़ाद से साइलेंसर के अंदर मेटी और पत्था जा सकते हैं और ऐसे में इंजन के खराब होने के चांसे बढ़ सकते हैं इसके अलावा साइलेंसर को आगे लगाने से एक लंबे एक जास्ट पाइप को खीदने का खर्चा भी बच जाता साथ ही मेंटरेंस के दोर मेकानी को ज़्यादा मेनत भी नहीं करनी पड़ती है